आँच, दाब दाब, प्रेशर किसी सतह के एक आंग एक्षेतरपल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं अर्था, दाब P बराबर F अपॉन A बराबर प्रेश्ट के लंबवत बल बटे प्रेश्ट का एक्षेतरपल दाब का SI मातरक N upon M square होता है जिसे पास्कल P A भी कहते हैं दाब एक अदिश राशी है वायू मंदलिये दाब समानताया वायू मंदलिये दाब वो दाब होता है जो पारे के 46 cm लंबे कॉलम के द्वारा शूर्य डिग्री सेल्सियस पर 45 डिग्री अक्षांच पर समुद्रतल पर लगाया जाता है ये एक वर्ग सेंटिमीटर अनुप्रस्त काट वाले पारे के 76 cm लंबे कॉलम के भार के बराबर होता है वायू मंदलिये दाब का SI मातरक बार होता है वायू मंदलिये दाब दस की पावर 5 N-m2 अर्था एक बार के बराबर होता है पृत्वे की सतह से उपर जाने पर वायू मंदलिये दाब कम होता जाता है जिसके कारण 1. पहाडों पर खाना बनाने में कठिनाई होती है तो वायू यान में बैठे यात्री के फाउंटेन पैन से स्याही रिज़ जाती है वायू मंडले दाप को बैरो मीटर से मापा जाता है इसकी सहायता से मौसम संभधी पूर वा अनुवान भी लगाया जा सकता है बैरो मीटर का पाठ्यांग जब एक आएक नीचे गिरता है तो आंधी आने की संभावना होती है द्रब में दाप, प्रेशर इन लिक्विड द्रफ के अनुवों के द्वारा बर्तन की दीवार अत्वा तली के प्रती एकांग एक श्रीत्रफर पर लगने वाले बल को द्रफ का दाप कहते हैं द्रफ के अंदर किसी वस्तु बिंदु पर द्रफ के कारण दाप द्रफ की सतह से उस बिंदु की गहराई H. द्रव के गनत्व D तथा गुरुत्वे त्वरण G के गुणनफल के बराबर होता है 8. P. दाब बराबर H गुणा D गुणा G द्रवों में दाब के नियम 1. इस्थर द्रव में एक ही क्षेतिच तल में स्थित सभी बिंदूों पर दाब समान होता है 2. इस्थर द्रव के भीतर किसी बिंदू पर दाब प्रतेक दिशा में बराबर होता है 3. द्रव के भीतर किसी बिंदू पर दाब स्वतंत्रतल से बिंदू के गहराई के अनुक्रमानुपाती होता है चार, किसी बिंदू पर दरफ का दाब, दरफ के घनतपर पर निर्भर करता है। घनतव अधिक होने पर दाब भी अधिक होता है। दरफ दाब संबढधी पास्कल का नियम पास्कल के नियम का प्रथम कथन यदि गुरुत्वे प्रभाव को नगन्य माना जाए तो संतुलन की अवस्था में द्रफ के भीतर प्रतेक बिंदू पर दबाव समान होता है पास्कल के नियम का द्वीतिय कथन किसी पृतन में बंद द्रफ के किसी भाग पर आरोपित बर द्रफ द्वारा सबी दिशाओं में समान परिमाण में संचारित कर दिया जाता है पास्कल के नियम पर आधारित कुछ यंतर है प्रिष्ट पांच रफ का दाब उस बात्र के आकार या आकरती पर निर्भर नहीं करता जिसमें द्रब रखा जाता है गलनांग तथा क्वतिनांग पर दाब का प्रभाव Effect of Pressure on Melting Point and Boiling Point गलनांग पर प्रभाव 1. गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन बढ़ता है दाब बढ़ाने पर उनका गलनांग भी बढ़ जाता है जैसे मोम, घी, आदी 2. गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन घड़ जाता है दाब बढ़ाने पर उनका गलनांग भी कम हो जाता है जैसे बर क्वधनांग पर प्रभाव सभी द्रवों का क्वधनांग दाब बढ़ाने पर बढ़ जाता है